अति पिछड़ों की राजनीति बहुत होती है, लेकिन अब मामला अति पिछड़ों को हक दिलाने का आ गया है और आरजेडी के एमएलसी रामबली चंद्रवंशी अति पिछड़ों को हक दिलाने के लिए एक कदम आगे बढ़ चुके हैं। यात्रा की तैयारी जो है वो पूरी हो चुकी है और यात्रा शुरू होने वाली है। रामबली चंद्रवंशी हमारे साथ खुद हैं। सर, यात्रा की जो तैयारी थी वो पूरी हो चुकी है और आप लोग निकलने वाले हैं उस यात्रा।
हाँ, हम लोग की तो तैयारी बहुत चार पाँच महीने से चल रही है और इसी संदर्भ में कर्पूरी रथ की भी रवानगी की गई थी पिछले 16 सितंबर को, और अभी हम लोग 2 अक्टूबर यानी गांधी जी के जयंती के अवसर पर कर्पूरी जी की जो जन्मस्थली है कर्पूरी ग्राम, वहाँ से 2 अक्टूबर को हम लोग यात्रा का शुभारंभ होगा, पद यात्रा का, और उसको हरी झंडी दिखा करके जननायक कर्पूरी ठाकुर जी के जो बड़े सुपुत्र हैं श्री रामनाथ ठाकुर जी, जो माननीय सांसद भी हैं, उन्होंने स्वीकार किया है कि हम यात्रा को हरी झंडी दिखा करके रवाना करेंगे। और बीच में कई दलों के नेता जो हैं या कई दलों के सामाजिक कार्यकर्ता इस अभियान में साथ दे रहे हैं और साथ देंगे। और अंततः हम लोग 7 अक्टूबर को पटना में मिलर स्कूल मैदान में एक बड़े समारोह के रूप में आरक्षण बचाओ सम्मेलन में हम लोग शिरकत करेंगे। वह समापन समारोह भी होगा और आरक्षण बचाओ सम्मेलन भी होगा। उसकी परिणति मिलर स्कूल मैदान में हजारों लोगों की संख्या में यह संपन्न होगा।
सर, एक चीज़ है कि जो जानकारी मिल रही है, पार्टी ने सहमति नहीं दी है आपके कार्यक्रम को लेकर, आप पार्टी से अलग लाइन लेकर के कार्यक्रम कर रहे हैं।
देखिए, मैंने शुरू में कहा है कि यह सामाजिक मुद्दा है, ये समाज से जुड़ा हुआ मुद्दा है। अगर समाज के किसी छोटे व्यक्ति को या जो निचले पायदान पर हैं समाज में, उनको अगर एमएलसी, एमपी या मंत्री बनाती है कोई पार्टी, कोई सरकार, तो उनका दायित्व तो यही होता है कि अपने वर्गों को, अपने समाज के निचले पायदान पर जो है उसको सुरक्षा या उसको संरक्षण या उसको एम्पावरमेंट करें। उसी दिशा में यह जो समस्या हम लोग की है, आठ साल से लगभग होने जा रहा है। 2015 में सरकार ने जो कुछ संपन्न अपेक्षाकृत जातियों को इसमें घुसा दिया, जैसे तेली, तमोली, दांगी, उससे इसका जो मूल अति पिछड़ा था, जो जननायक कर्पूरी ठाकुर के अति पिछड़ा था, उसकी जो हित है आज कहीं न कहीं प्रभावित हो रही है और इतने बुरी तरह से प्रभावित हो रहा है, हो रही है कि हम लोग कहीं न कहीं उसको आंदोलन करने के लिए बाध्य हो गए। इसलिए सरकार और पार्टी अपने जगह पर है, लेकिन हमारा जो दायित्व है, प्रथम दायित्व है कि सामाजिक दायित्व जो है, उस दायित्व को मैं निर्वहन कर रहा हूँ।
सरकार तो आप ही की है, नीतीश कुमार मुख्यमंत्री हैं। नीतीश कुमार, ये सुना जाता है कि आरजेडी को बहुत सपोर्ट कर रहे हैं, आरजेडी की बातों को सुना जाता है, समझते हैं।
मैं तो आरजेडी और JDU की इसमें नहीं आ रहा हूँ, मैं तो आ रहा हूँ समाज जो है अति पिछड़ा समाज, जो आज सत्ता के छियालीस वर्षों से छिहत्तर वर्षों के बाद भी आज बिल्कुल हाशिए पर है, वैसे वर्गों के लिए उत्थान के लिए उसे वर्गों को जो मिला हुआ हक था वह भी छीना गया है। तो इस पर तो संवेदना हम लोग को होना चाहिए और इस पर जो आंदोलनरत हम लोग हैं वह पार्टी या सरकार की बात नहीं है, वह तो एक सरकार निमित्त मात्र है जिससे हम लोग ये मांग कर रहे हैं कि सरकार इन मांगों को पूर्ति करे।
कोई एक्शन अगर पार्टी ले लेती है सर, पार्टी लाइन से आप अलग जा रहे हैं, कोई एक्शन ले लेती है तब?
अब पार्टी अगर समझती है कि हम पार्टी लाइन से अलग हैं तो पार्टी स्वतंत्र है, लेकिन मैं तो यह कार्यक्रम कर रहा हूँ समाज हित में और समाज हित में कार्यक्रम की शुरुआत की है और इसकी परिणति भी होगी, इसकी समापन भी होगा, उसमें हम लोग कहीं कोई परिवर्तन नहीं है।
सर एक, एक सवाल और है सर, चर्चा हो रही है कि सांसद हैं आरजेडी के मनोज झा जी, उनका जो स्टेटमेंट आया उसको लेकर के काफ़ी उबाल मच गया है और अलग अलग प्रतिक्रियाएं भी देखने को मिल रही हैं।
देखिए, मनोज झा जी ने जो बातें कही है वो किसी जाति की बात नहीं है। ठाकुर मतलब ये लोग समझ गए ठाकुर का मतलब आज की राजपूत, लेकिन ठाकुर जो शब्द है वह इंगित कर रहा है कहीं न कहीं सामंती व्यवस्था का, और सामंती व्यवस्था में कल भी थी और आज भी है, आज तो बल्कि उससे भी विकृत रूप है। जो नौ सामंत हैं वो ज़्यादा ठाकुराई कर रहे हैं, इसलिए मनोज झा जी के प्रसंग को संपूर्ण ये में देखना चाहिए कि जो प्रेमचंद जी का जो आशय था या फिर और दूसरे लोगों ने, वाल्मीकि जी ने जो बातें लिखी, वह बातों को शब्द के रूप में नहीं बल्कि उसका भाव के रूप में लेना चाहिए। और भाव के रूप में जब लेंगे तो वह ठकुराई किसी के अंदर भी हो तो वह निंदनीय है, वह खराब है। आज के सभ्य समाज में सारे समाज को लेकर चलने की जरूरत है।
रामबली चंद्रवंशी थे और ये बता रहे थे कि किस तरह से अति पिछड़ा सम्मेलन होने जा रहा है और चूंकि पदयात्रा इस सम्मेलन से पहले होगी, पटना में बड़ा कार्यक्रम होगा और कर्पूरी ग्राम से पदयात्रा निकलेगी। साफ तौर पर रामबली चंद्रवंशी का ये भी कहना है कि ये किसी पार्टी का कार्यक्रम नहीं है, व्यक्तिगत तौर पर इनके ऊपर भी कुछ जिम्मेदारी है, समाज की जिम्मेवारी है और यही वजह है कि अति पिछड़ों के हित के लिए इन्होंने ये फैसला लिया है। कैमरा पर्सन श्याम के साथ आशुतोष चंद्रा, kashish news, पटना।